हलो यूट्यूब, मॉर्निंग एपिसोर हाजीर है एक नए वीडियो के साथ गाईज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि जब मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नौटिफिकेशन मिल जाए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अगर हमें किसी भी मॉबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड करना हुआ तो किस तरह से करेंगे? तो शूरू करते हैं हम लोगों को मॉबाइल स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए एक अप्लीकेशन की जरूरत होगी तो पहले हम लोग अप्लीकेशन को ynस्टाल करेंगे उसके बाद देखींगी कि तुस अप्लीकेशन का use कैसे करते हैं तो application install करने के लिए obviously सबसे पहले play store में आएंगे और यहां पे आने के बाद type करेंगे az screen recorder यह देखिए यह application होगा हमारा इस application से हम लोग किसी भी mobile का screen record कर सकते हैं इस application की download link description में दी भी है आप चाहें तो वहां से ले सकते हैं जब यह application install हो जाए तो इसे open करेंगे open करने के बाद यह हमसे permission request करेगा तो हम यहां पे go to allow this इस पे click करेंगे फिर यहां से permission allow कर देंगे अब back आएंगे यह देखिए आपको यहां पे दिख रहा होगा यह हमारा application open है जब यह हमारा screen recorder application open रहेगा तो हमें यहां पे यह इस तरह से icon आता रहेगा जब हम इस icon पे click करेंगे तो हमें यह सारे options देखने को मिलेंगे तो हमें screen record करने के लिए यहां पे इस icon पे click करना होगा यह अभी अभी हमने install किया है और first time screen record कर रहे हैं तो यहां पे कुछ permission को allow करने होगे तो यह यहां से allow कर दीजिए तो यहां से device access का permission मांग रहा है तो यह से allow कर दीजिए अब यहां पे click किजिए start now अब यह countdown start होकर हमारे screen record होने लगेगी अब यहां पे आप कुछ भी open केजिए whatsapp messages, instagram feed, anything जो भी आपका दिल करें जो भी आपके screen पे आता रहेगा वो यहां पे अभी record होता रहेगा जब आपका record complete हो जाए और आपको screen recording stop करनी हो तो यहां notification में आएंगे उसके बाद इस icon पे stop हो जाएगा और जो screen record हुआ है वो file आपके screen पे खुल जाएगी यह देखिए इस तरह से आप इसे share केजिए play करके देखिए तो यह देखिए यह मेरी screen recording हुई है तो इस तरह से आप अपने mobile में इस application के जरिए अपना कुछ भी screen record कर सकते हैं जो भी screen record आप कीजिएगा वो आपके mobile में store होता रहे तो इस वीडियो में हम लोगों ने देखा कि किसी भी mobile से अगर हमें screen record करना हुआ तो कैसे करेंगे इस तरह की और भी interesting वीडियो देखने के लिए आप यहाँ आई के आइकन पर क्लिक करके देख सकते हैं उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया हो आप